हेलो दोस्तो आज डिम्पल्स डिसिस मा जन्मास्टमी स्पेशल पंचरतना मेवा पाग बाल गोपालना भोग धरावा माटे बनी रहयो छे खुबज टेस्टी, खुबज ईजी औने जटपट बनी जती आ पंचरतना मेवा पाग बना वो खुबज सरण छे औने खावामा खुबज हेल्दी औने टेस्टी छे तो बाल गोपालना जन्म दिवस पर आजे आपणे आवो भोग बना विशु तो बद्दी टीप साथे आजनी रेसिपी शुडू करिये तो चलो मारी साथे तो जिमना माटे आपणे अईया सुकू नारियल लेवानू छे छे 100 ग्राम छे औने नारियल ने आपणे खमण वानू छे मतलब खमणी थी आपणे मीडियम साइज नू खमण तयार करवानू छे बोव नानू पढ़ नई औने बोव मोटू पढ़ नई अन्या सुका नारियल खुब जहल्दी होवा थी में सुकू नारियल निदू छे अन्य हवे आ रितेऊं खमणी लेश आ रिते खमण ता लगपग मेजरिंग कप थी जोई ये तो एक कप जेटलू आपणू खमण तयार थाशे अने ग्राम मा जोए तो अत्यारा सुकू नारियल 100 ग्राम जेटलू छे चुँँ तमने नजिक्थी बता विदव छू के मिडियम साइज नू आपणू खमण तयार थाई छे के रेसिपी पसंद आवे तो लाइक कर जो शेर कर जो कोमेंट कर जो अने आवी अवनवी डिसंट रेसिपी तमने फ्रीमा अने साथी जड़प्थी मलती रहे ए माटे सब्सक्राइब करी बेल आइकोन पन दबाव जो तो में आखमण तयार करी लिधू छे पॉफेक्ट हवे आपने आगर नी प्रोसेस गेस उपर करी शू तो कड़ाई मां हूं देसी बे चमची जेटलू घी नाखुछू आपने अईया आजे आजे मेवापाक बनाविये छे देसी घीमा बनावी शू अने मात्र बे चमची घीमा बनी जसे तो घी आपने हलकू गरम करी शू अने गेसनी फ्लेम आपने तीमी राखी शू आपने अईया एक कप जेटला मखाना लिधा छे मखाना खुब जहल्दी ओई चे अने टेस्टी पन अने स्वास्थ्यमा पन खुब तंदूरस ती आपवानू काम करे चे मखाना तमने कोई पन प्रविजन स्टोर माँ मखाना मळी जसे अने एक ए ड्राइफ रूट नोज प्रकार छे हवे दिमेगेस नी फ्लेम पर आपणा मखाना गोल्डन कलना थाई अने थोड़ा क्रिस्पी थाई पछे आपणे आग आपणा मखाना ने बहार काडी लेशे तो हवे आपणा आ मखाना गोल्डन पन थेग्या छे अने क्रिस्पी पन देखाई छे तो आपणे मखाना ने आ देख्वाना छे साथे हुआ यां बे चमची छेटलो तर्बुष ना बीच औने बे चमची छेटली चारोडी लवचु तमे अई यां गुंद ने पन तड़ीने लई सको छो औने आ रिते मेजे प्रोसेस्थी बनावेलू छे ए प्रोसेस्थी पन पंचरतन मेवापाग अधी करता तो में आजे गुंद ने एवोईड करियो छे तो आ रिते आपणा आड राइफ्रूट गोल्डन कलर अने क्रिस्पी था आए पछे आपणे काडी लेवाना छे लगभग बे त्रण मिनीट सुधी धिमी गेसनी फ्लेम परशेक्सो तो गोल्डन पन थाई जसे अ अवे एज गीनी अंदर आपणे छे नारियल ने खमणी ने राख्यू छे एपणामा नाखी देशू अने वधारे सारा टेस्ट माटे अड़धा कप छेटली किस्मीस नाखी शू साथे अईयां आपणे बे चमची छेटला खस-खस नाबीज पन नाखी देशू अने हवे अब बदी जवस्तु बराबर रितेश शेकी शू औने धिमी गेस नी फ्लेम पर गोर्डन कलर था अई तियां सुदी शेकी शू नारियल किस्मीस अने खस-खस ने सेकाता वार नथी लागती छे थी में अलगज शेक्या छे तो लगभग बे मिनीट मां बद्दू शेकाई अपने ऐया अड़ दिनानी चमची शेटलो मरी पावडर नाखी शू तमे सफेद मरी पावडर अथ्वा काडा मरी पावडर जहे घरमा होई ए नाखी शको छो કાણ કે પંચિરતના મેવા પાગમાં આપણે આઈયાં મરી પાવડરનો જરુરથી ઉપ્યોક કરીશું તો હવે એજ કડાઈની અંદર આપણે ચાસની બણાવમાટે અડધા કપ જેટલી ખાંડ ઉમેરીશું અને અડધા કપ ખે આ રીતે વચે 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 ચમ્ચો ફેળોતા જસું અને ધિમી ગેશની ફ્લેમ પર બે તારની ચાસની થા એત્યા કોસ પીસી સકો જો મીક્શર ચારમાં તમે ન પીસી સકો આટલા અતકચ્રા તો તમે જરુરુતી ખાણી દસતાનો એ કાણ કે અલમોસ ચાસની પણ બંવા આવી રઈ છે તો આપણી ખાણ પણ ઓગળી ગઈ છે અને બોબલ્સ પણ દેખાઈ છે ગેસની ફલેમ બંદ કરી દીધા બાદ આપણે શેકે લુટો પ્રુ અને જે ડ્રાઈ ફ્રુટ તયાર કરીઆ તાને યા પાક ના ફોમા કે પીસના ફોમા કે ટુકળા ના ફોમા બિલ્કુલ નઈ બંધાઈ તો આ મિશ્રણ છેવું બંધાવા લાગે કે મિક્સ થઈ જઈ કે ફોટા ફોટ આપણે એક પ્લેટ ને ખીતી ચિક્ણી કરવાની છે અને ચિક્ણી દોટ તારની ચાસણી લેવાની અને થંડી સિજણ્માકે ચોમસાની સિજણ્માં બણાનું થાય તો બેતારની તો જું આરીદે ટચ કરું છું બીલ્કુલ ધંડુ થેગીં છા બીલ્કુલ કરમ નથી તો હવે આપણે ટુકળા કાડી દરોજ ફ્રીમાં જોવા માટે ચનલ સબ્સકરાબ કરજો લાઇક કરજો શેર કરજો બોચલી મળીસુ એક નવી ડીસં કરફ૮ાળ કર૨લ કરચે નીલ માા એાએ થાે ૨લીલ ન झाल झाल झाल